हेलो फ्रेंड वेल्कम तो यॉर चैनल केपप टीवी इंडिया स्वागात है आप सब काच की नई वीडियो में तो आर्मी इस बात में तो कोई शकी नहीं है कि जैसे-जैसे केपप सूपस्टास बीटियस टाइम के साथ सक्सेस की नई सीडिया चट रहे हैं वैसे वैसे हेटर्स की भी तादाद बढ़ती जा रही है जहां आम लोग अभी तक इस हेट की कीशड में खेला करते थे पहां आप कुछ सिलेब्रेटी भी कीशड में कून कर खेलना चाहते हैं और इस कीशड के इनके नेशनल लेवल चैंपियन है हमारे जिमी की मिल जो कि अमेरेका के फिमस टीबी शो दे लेट नाइट के होस्ट हैं जी है यह वही जिमी की मिल है जिन्होंने हाली में पिछले हफते दुनिया के सबसे बड़े केपप आइडल्स बीटीएस को कोरोना से कंपेर कर दिया था लेकिन जहां यह पिछली बार की चड में बैट कर खेले थे इस बार इनने लेट कर खेलना था इसलिए एक बार फिर से बीटीएस को हेट देने आ गए हैं जहें एक बार फिर से ऻनों ने किप आप सूपरस्टराईस बीटीएस को कोरोना के नय वैरियंट ओमिक्रॉन से कंपेर कर दिया और एक बार फिर से जिमी कमिल के अगेंस्ट आजियन हेट को लेकर ये किम्पेन और भी स्ट्रॉंग हो गई है जिमी किमिल रेसिस्ट, स्टॉब एशियन हीट इस तरह की हैस्टैक से सोशल मीडिया भरा हुआ है तो जहां जिमी किमिल को BTS कॉरोना लगते हैं मुझे लगता है कि जिमी किमिल खُद कोरोना वैरियंट है जो की बार बार कोरोना की तरह ही एशियन को हिट करने आ जाते हैं ये पहली बार नहीं है जब जिमी किमिल ने एशियन के लिए इस तरह का कूड़ा अपने मूँ से उगला है जिमी किमिल इस तरह का कूड़ा टाइम टू टाइम उगलते रहते हैं तो जिमी किमिल के अंदर एशियंस के लिए हेट और रेसिस्म देखने के बाद तो यही लगता है कि किमिल भाईया का उपर का माला खाली है जहां बहती एक लंबी चोड़ी सीना ली है कोरोना से इनकी पुरानी रिष्टेदारी है इसलिए बीडी फूक इनों ने उस पर रिसर्च कर डाली है आजाओ अपनी हरकतों से बाज वरना एशियंस पहना देंगे तो मैं कीचल का ताज तो जोक सापार्ट आर्मी ऐसे लोग कभी नहीं सुधर सकते और श्याद इसलिए बीटी एस बीने कोई रिप्लाई नहीं देते बागी पांकदन बॉइस को एक बार फिर से कुविट नाइटीन का वेरियंट बता कर प्रोवोक करने वाले कि वेल अंकल को लेकर आपके दो शब्द क्या है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना बागी उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी ऐसी ही और भी मज़ेदार वीडियोस को देखने के लिए चैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना थैंक्स फर वाचिंग